इस video में दोस्तों बात करने वाले हम Hindustan Copper के बारे में, जिसके के नतीजे आ चुके हैं। तो चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों डिस्क्रिप्शन में आपको एक video का लिंक मिल जाएगा पावर ऑफ compounding का, आप उसको देखिए। हमने उसको पावर ऑफ compounding को काफ़ी ईजी और एनिमेटेड वे में समझाया, आपको video अच्छी लगेगी। तो कंपनी की बात करते हैं दोस्तों, कंपनी का नाम है Hindustan Copper लिमिटेड। रिजल्ट्स आपके सामने है दोस्तों, और ये जो पीडीएफ है ये दोस्तों कंपनी की तरफ से पब्लिश किया गया, इसलिए इसकी क्वालिटी ऐसी है, इसमें हम लोग कुछ नहीं कर सकते दोस्तों। तो देख सकते हैं पूरा डेटा इन करोड़ में दिया गया है, और ये आपको कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट मिलेगा। जून क्वार्टर वन 2021 के नंबर्स हैं, क्वार्टर फोर के यहाँ पे, और यहाँ पे आपको क्वार्टर वन 2020 के नतीजे मिल जाएंगे। मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ दोस्तों, नंबर काफ़ी ज़्यादा ब्लर से लग रहे हैं हमें, तो आप थोड़ा एडजस्ट करके यहाँ पे चल सकते हैं। हम लोग बात कर लेते हैं टोटल इनकम की, जो कि यहाँ पे दी हुई है। Revenue from operations, other income दोनों को जोड़ेंगे तब हमारी टोटल इनकम निकल के आती है। और इस बार की 278 करोड़ रुपीस की ओवरऑल इनकम रही है। अगर आप देखेंगे तो क्वार्टर वन जून 2021 में, सॉरी 2020 में कंपनी की जो इनकम थी वो 441 करोड़ थी और क्वार्टर फोर में 531 करोड़ की ओवरऑल इनकम थी। तो देख सकते हैं आप क्वार्टर बेसिस पे काफ़ी बड़ा डेक्लाइन है और ईयरली बेसिस पे भी हमें काफ़ी बड़ा डेक्लाइन देखने को मिल रहा है दोस्तों कंपनी के एंड से। तो चलिए हम लोग मूव करते हैं आगे और बात करते हैं कि कंपनी के खर्चे कितने रहे, क्योंकि हमें इनकम में तो दोस्तों काफ़ी बड़ी डिप देखने को मिल रही है। और एक्सपेंसेस की बात करें, खर्चों की, जो कि सारे ओवरऑल होते हैं, एम्प्लॉय को क्या बेनिफिट्स दिए गए, फाइनेंशियल कॉस्ट कितनी रही, consumption of power and fuel, ये सभी को जब हम जोड़ेंगे हमारे टोटल खर्चे आ जाएंगे। और इस बार के 217 करोड़ के एक्सपेंसेस रहे कंपनी के, जो कि प्रीवियस क्वार्टर में 594 करोड़ के थे और जून 2020 में 416 करोड़ के थे। तो चलिए हम लोग आगे मूव करते हैं और बात करते हैं दोस्तों कि कंपनी को इस बार कितना प्रॉफिट हुआ, जो कि पॉइंट नंबर 13 पे आप देख सकते हैं, net profit loss for the period after tax and share of profit of associate, जो कि यहाँ पे दिख जाएगा आपको। तो देख सकते हैं आप दोस्तों, तो इस बार जो प्रॉफिट हुआ है कंपनी को वो 45 करोड़ के अराउंड हुआ है दोस्तों। 45.63 लिखा है दोस्तों, नंबर काफ़ी ब्लर से हैं दोस्तों, तो थोड़ा एडजस्ट आप कर लीजिए। मेरे हिसाब से ये 45 करोड़ के अराउंड यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है प्रॉफिट। अगर आप देखेंगे तो प्रीवियस क्वार्टर में कंपनी को 36 करोड़ बयालीस बयासी लाख रुपए का लॉस हुआ था। तो इन द सेंस अगर आप देखेंगे तो क्वार्टर बेसिस पे बहुत अच्छी हमें जंप देखने को मिल रही है। कंपनी के नंबर जो लॉस से निकल के पूरी की पूरी तरह प्रॉफिट्स में आ चुके हैं। अगर हम साल 2020 के जून क्वार्टर की बात करेंगे तब भी कंपनी को 29 करोड़ के प्रॉफिट्स थे, जो बढ़ के ओवरऑल 45 करोड़ पे आ चुके हैं। तो हमें एक मैसिव जंप देखने को मिल रहा है क्वार्टर बेसिस पे, और ईयरली बेसिस पे भी हमें अच्छा खासा एक उछाल देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल बात करिए दोस्तों, रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं।
और मार्केट इसको मे बी पॉजिटिवली रिएक्ट करेगा और इसके शेयर प्राइस में भी हमें एक तेज़ी देखने को मिल सकती है। अगर हम बात करें अर्निंग पर शेयर की, जो कि ईपीएस है हमारा, इस बार का 0.475 रहा, प्रीवियस क्वार्टर का नेगेटिव में था, आप देख सकते हैं यहाँ पे 0.397 नेगेटिव का था और जून 2020 में 0.322 का था, क्योंकि प्रॉफिट्स का पूरा रिफ्लेक्शन हमें अर्निंग पर शेयर में देखने को मिलता है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं साफ-साफ, और जो कि ईयरली बेसिस पे हमें बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है ठीक ठाक सा, और क्वार्टर बेसिस पे जिस तरीके से प्रॉफिट्स नेगेटिव से पॉजिटिव में आए हैं उसी तरीके हमें ईपीएस भी जंप होता हुआ देखने को मिल गया। तो ओवरऑल बात करिए यार रिजल्ट दोस्तों काफ़ी शानदार है। अगर हम प्रीवियस डे की परफॉर्मेंस की बात करें तो देख सकते हैं आप एक सौ चौवालीस रुपये पे शेयर ट्रेड हो रहा है और तकरीबन दस लाख अट्ठावन हज़ार चार सौ साठ शेयर्स की डिलीवरी उठाई गई है। तो हमारी ये छोटी सी video थी दोस्तों HINDUSTAN COPPER के ऊपर। आशा करता हूँ आपको ये video अच्छी लगी हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद।